जस करनी तस भोग विधाता, नरक जात का है पछताता। जैसा करोगे भाई, जैसी करनी वैसी भरनी। रोपे पेड़ बबूल का तो आम कहाँ से हो। रोपोगे जैसा पेड़ वैसा ही भ्रष्टाचारी का पेड़ रोपोगे
जो कह रहे हैं कि चुनाव आ रहा है तो।
तो कहाँ से आम होगा, आम कहाँ से होगा? तो ऐसे भ्रष्टाचारियों को ये काम अपना ईडी कर रहा है, करे, हमें कोई आपत्ति नहीं है। ये जो भी भ्रष्टाचार में शामिल हो, चाहे कल हो कि आप हो, हम हो, कोई भी हो, वो स्वतंत्र एजेंसी अपना काम कर रही है। ये हाय तौबा करने की ज़रूरत नहीं है। ये लोग वही हैं, माफ़ करिएगा मेरे मुंह से नहीं, कल जो उन्होंने स्वामी जी ने आज से चार दिन पहले कहा है और एक प्रसंग में कहा था, और उन्होंने हाथी के प्रसंग में कहा था, हाथी मस्त होके चलता है और कुछ लोग भूकते रहते हैं। तो भूकने दो, ऐसे भूकने से देश और राज्य पर कोई असर नहीं पड़ेगा। ये वही लोग हैं जो पूरे राज्य को कलंकित करने वाले लोग, कलंकित किया इन्होंने, एक युवा को कलंकित किया। आज मैंने आह्वान किया है, हिम्मत है बिहार सरकार ने ऐसी गंदी ओछी राजनीति, एक युवा छब्बीस वर्ष का युवा, संस्कारित युवा जो पूरी तरह से देश भर में दुनिया में घूमता है, और ऐसे ब्रह्मचारी युवा के लिए आपने ऐसे गलत वाक्य किया, कालिक पोती गई उन पर।
कालिख भी पोती गई।
ये बिहार का, बिहार का अपमान है, बिहार का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। ये बिहार में अतिथि देवो भव, अतिथि देवो भव शुरू से रही है, लेकिन उन अतिथियों का किस प्रकार से कालिक पोता गया, ये देश को और दुनिया को आपने बिहार को कलंकित किया है। और ये वही लोग हैं जो लोग वंशवादी हैं, जो भ्रष्टाचारी हैं, जो लोग सनातन विरोधी हैं, जो लोग उजली टोपी पहन करके, छीदेदार टोपी पहन के तुष्टिकरण की नीति अपनाने के लिए, हम तो सर्वधर्म समभाव के लोग हैं, हम सभी धर्मों का आदर करते हैं, लेकिन ये लोग तुष्टिकरण करने वाले लोग, वोट बैंक की राजनीति करने वाले लोग, इनको चीड़ है, राम राज्य से चीड़ है। इनको किससे चीड़ है? श्री राम से चीड़ है, हनुमान से चीड़ है, सनातन से चीड़ है, सनातन संस्कृति से चीड़ है। इन्हें भ्रष्टाचारियों से लगाव है, इन्हें दुराचारियों से लगाव है, इन्हें आतंकवादियों और उग्रवादियों उनको बढ़ाने का, हिंसा को बढ़ाने का, ऐसे ही सरकार में बैठे हुए और सरकार के कुछ तंत्र जो बिहार को कलंकित किया है।